बरत बिनायक ये मंदिर महराष्ट के राइगड जिले के कोलापुर तालुका में एक सुन्दर परवतिय गाउं महर ने स्थित है शित्रे मधाखे वर्दम्म प्रसन्न यस्ति स्थति शिवर्दो गडेश विनायकस्ता प्रनवामी बत्त भक्तों की ऐसी श्रद्धा है कि यहाँ वर्द बिनायक गडेश अपने नाम के समान ही सभी भक्तों को उनकी मनुकामनाय पूरी होने का वर्द देते हैं प्राचीन काल में ये स्थान भद्रक नाम से भी जाना जाता था इस मंदिल में मंद दीप नाम से एक दीपक निरंतर प्रज्वलित रहता है इसके बारे में कहा जाता है कि ये दीपक साल 1892 से लगातार जल रहा है श्री वर्द बिनायक जी की स्वयंभू मूर्ती सन 1690 में श्री धोंडू पोटकर जी को दालाव में मिली सं 1725 में वर्द विनायक जी का मंदिर बनवाया गया अम् वर्दाय नम्हां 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 वर्द विनायक जी की कथा इस प्रकार है देवराज इंद्र के वर्दान से जन में गुट्समद ने पुश्पक वन में घोर तपस्या की कजानन उनकी तपस्या से प्रसन्न हुए और गुट्समद को वर्मांगने को कहा गुट्समद ने कहा हे भगवान मुझे ब्रह्मग्यान की प्राप्दी हो देवता और मनोश्य मेरी पूजा करें इसके साथ ही गुट्समद ने ये वर्भी मांगा कि पुश्पक वन बहुत पवित्र और भक्तों के लिए सिद्ध दायक सिद्ध हो भक्तों की मनुगामना पूर्ण करने के लिए आप यहीं वास करें गजानन ने वर्दान दिया वर्तमान युग, कृत युग होने के कारण इस युग में इस क्षेत्र को पुश्पक कहा जाता है त्रेता युग में इसे मनिपुर कहा जाएगा त्वपर युग में मानन और गल युग में भद्रक कहा जाएगा इस प्रकार गजानन से वर्प्राप्ती होने के बाद पृशी गुच्समग ने एक उत्तम देवालाय का निर्मान किया और गणेश मूर्ती का नाम वरत बिनायक रखा देखो गणे नायक की शान इनकी महिमा बड़ी महान देखो गणे नायक की शान इनकी महिमा बड़ी महान देखो गणना यक की शान इनकी महिमा बड़ी महान गले में है जस्वन तीहार दुर्वा से करते हैं प्यार गले में है जस्वन तीहार दुर्वा से करते हैं प्यार शीश मुकुट सुन्दर शिंगार कुंडल जूले दोनों कान देखो गड़नायक की शान इनकी महीमा बड़ी महान देखो गणनायक की शान इनकी महिमा बड़ी महान श्री वरत विनायक जी की दिन में तीन बार पूजा होती है प्राता सुभा छै बजे पहली आरती होती है और फिर दोपहर साड़े ग्यारा बजे दूसरी आरती होती है और रात के आठ बजे तीसरी आरती होती है महराश्टर के महण के वरत विनायक जी के मंदिर में श्री वरत विनायक जी की पूजा कोई भी स्वयम कर सकता है ओम श्री गणिशाय नमहा ओम श्री गणिशाय नमहा और भर दाय नमहा ओम वर्दाय नमहा ओम जढता है महाराष्ट के राएगण जिले के खालापुर तालुका के महारगाओं में जहां श्री वरत विनायक जी विराजमान है मुंबई पुने रेलवे मार्ग पर कर्जच से महार 34 किलोमीटर दूर है खोपोली से महार जाने के लिए आप एस्टी बसों का इस्तमाल कर सकते हैं अगर सच्चे हृदय से कोई भी मनुकामना मांगी जाए तो वो निश्चित पूरी होती है श्रीग जानन नमो नमहा गनपती बप्पा मोर्या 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 श्रीग जानन नमो नमा गणपती बाप्पा मोरया श्रीग जानन नमा गणपती बाप्पा मोरया